ratios may be expressed in the four ways ratio को हम चार तरीकों से express कर सकते हैं जो सबसे पहला तरीका है वो बिल्कुल simple है इसी वज़े से हम पहले method को बोलते हैं simple ratio या pure ratio या proportionate method proportion method भी कह सकते हैं इसको हम express क्या से करते हैं ध्यान से देखेंगे it is expressed by the simple division of one number by the another इसमें हम एक number को दूसरे number से divide कर देते हैं divide करने के बाद जो answer आता है उसको हम proportionate form में show करते हैं और वही हमारा answer होता है वही हमारी ratio की form होती है for example इस method का मैं आपको example दे रहा हूँ current assets मानलो मेरे पास 2 लाख है current liabilities मानलो मेरे पास 1 लाख है मैंने क्या किया current assets को current liabilities से divide कर दिया तो answer क्या आया 2 is to 1 इसको मैं ratio के form में कैसे show करूँगा 2 is to 1 तो यही बात theory में भी लिखी होई थी कि इसमें एक simple सा division है मतलब हम एक number को दूसरे number से क्या कर देते हैं divide कर देते हैं और हमको ratio मिल जाता है तो यह सबसे simple form है इस form के उपर हमें आगे आने वाले कोश्ट में काम भी करना होगा second देखते हैं rate or so many times इसको calculate कैसे करते हैं इसमें हम यह देखते हैं कि जो एक figure है दूसरी figure की कितनी गुना है कितना times है मतलब हम दो items का दो figures का comparison कराने वाले हैं comparison करवाने के बाद हम यह देखेंगे कि पहली item दूसरी items की कितनी गुना है for example मान लीजिए एक साल के last में मेरे पास debtor से 40,000 sale हुई मेरे साल के last में total sale मतलब साल के दूरान 2,000,000 तो मैंने क्या किया sale को debtor से divide कर दिया तो यहाँ पर answer क्या आया five times मैं यह कह सकता हूँ कि जो sale है वो debtor की पांच गुना है मतलब हमारी जो sale हुई है वो debtor से पांच गुना है तो इसमें क्या हुआ हमने दो items का comparison कराया comparison कराने से हमको यह पता लग गया कि जो एक figure है दूसरी figure की कितनी गुना है कितनी multiply में है how many times में हमको answer मिल गया third देखते हैं percentage the relation between two figures is expressed in the hundred हम क्या करते है reality में percentage निकालने के लिए दो items को division में डालेंगे और multiply का कर देंगे hundred कर देंगे for example मालो मेरे पास profit हुआ एक लाग sale हुई 10 लाग मैंने क्या किया hundred से multiply कर दिया यह पता कर लिया कि मेरे को जितना profit हुआ वो sale का कितना percentage हुआ 10 percentage हुआ तो यहाँ पर division भी हो गई और hundred से मैंने multiply भी कर दिया percentage निकालने के लिए हम हमेशा यही करते हैं तो ratio को हम percentage में भी express कर सकते हैं तो इसमें क्या या percentage form आ गया हमको यह पता लग गया कि जो net profit है वो total sale का 10% है तो यह हुआ हमारे ratio को express करने का third तरीका अब हम देखते हैं fourth way fraction इसके अंदर क्या होता है for example हम यह कह सकते हैं कि जैसे net profit one fifth है capital का for example मैंने capital लगाई हुई थी पांच लाग profit हुआ मेरे को एक लाग तो आपको क्या लग रहा है कि यह जो profit है capital का कितना है one fifth है profit capital का one fifth है इसमें हम fraction form में ratio को express करते हैं तो यह जो चारो techniques मैंने आपको बताई ratio को express करने की यह techniques आगे जब हम chapter को study करेंगे कहीं न कहीं हमको questions में use करना होगा हमको questions में कभी भी कुछ भी पूछा जा सकता है